नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह की इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छपी होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन कौन सी सूचनाएं हैं। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना उन विद्यार्थियों के लिए है जो विद्यार्थी ALLAHABAD HIGH COURT की भर्ती ग्रुप सी और ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं। सभी अभ्यर्थी चक्षु प्रकाशन की इस बेस्ट बुक को ले सकते हैं, जिसे आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं। इस पुस्तक में 2450 से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न दिए हुए हैं, 25 प्रैक्टिस सेट दिए हुए हैं, 2 सॉल्व पेपर भी आपको इस पुस्तक में मिलेंगे और इन सभी प्रश्नों की इसमें विस्तृत व्याख्या दी गई है। चक्षु प्रकाशन की इन पुस्तकों की एक खासियत है कि इसमें ALLAHABAD HIGH COURT की भर्ती में प्रश्नों का जो स्तर होता है, जिस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं और जो संभावित प्रश्न होते हैं, उन्हीं प्रश्नों का समावेश किया गया है। उत्तर प्रदेश के लगभग सभी प्रमुख शहरों में सभी कापी किताबी दुकानों में चक्षु प्रकाशन की ये पुस्तकें आपको मिल जाएंगी। और अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसकी लिंक मैंने DISCRIPTION बॉक्स में दे दिया है, वहां पर जाकर के आप लोग ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहली सूचना, योगी आदित्यनाथ सरकार ने यूपी के सभी मेडिकल कॉलेजों में अंठावन हजार नौ सौ इकसठ शिक्षकों और कर्मचारियों की भर्ती करने जा रही है। इसके अलावा पुलिस विभाग के पैंतीस हजार सात सौ सत्तावन पदों पर भी भर्तियां शुरू होंगी। प्रदेश की चिकित्सा सुविधाएं बेहतर बनाने के लिए योगी सरकार ने बड़ा कदम उठाया है। शैक्षणिक और गैर शैक्षणिक संवर्ग में पदों का सृजन नेशनल मेडिकल काउंसिल एनएमसी के मानक के अनुसार किया गया है। केजीएमयू में दस हजार बयालीस और डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आयुर्विज्ञान संस्थान में तीन हजार आठ सौ बासठ पदों का सृजन हुआ है। प्रमुख सचिव चिकित्सा शिक्षा आलोक कुमार ने इसका आदेश जारी कर दिया है। साथ ही इन पदों पर चरणबद्ध तरीके से भर्ती के लिए भी संस्थानों को निर्देश दे दिए गए हैं। यहाँ पर कैटेगरी वाइज बताया गया है कि अलग-अलग जो पद हैं वो किस किस पोस्ट के हैं और यहाँ पर नीचे लिखा है कि नए साल में होगी सिपाही के पैंतीस हजार सात सौ सत्तावन पदों पर भर्ती और इसके बारे में भी यहाँ पर जानकारी दी गई। लिखा है कि इन भर्तियों के लिए कार्यदायी संस्था का चयन किया जा रहा है और चयन होते ही आवेदन मांगे जाएंगे। यूपी पुलिस भर्ती प्रोन्नत बोर्ड के डीजी आर के विश्वकर्मा ने बताया कि खिलाड़ियों की सिपाही भर्ती में पाँच सौ चौंतीस पदों के लिए सात हजार से ज़्यादा आवेदन आए हैं। परीक्षण के बाद उपयुक्त अभ्यर्थियों की सूची जल्द बोर्ड की वेबसाइट पर जारी करके उनके खेल कौशल के परीक्षण की प्रक्रिया 2023 के पहले माह में ही पूरी कर ली जाएगी। और यहाँ पर अगले वर्ष उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती की भी खबरें आ रही हैं कि अगले वर्ष तीन हजार नई दरोगा भर्ती भी होगी और इसके लिए भी विज्ञापन जल्द जारी किया जाएगा। अगली सूचना है आरक्षण के एक रिपोर्ट की। लिखा कोटा यानी कि रिजर्वेशन के बावजूद भी केंद्रीय सेवाओं में सिर्फ बीस प्रतिशत ओबीसी कर्मचारी यहाँ पर और लिखा हुआ है कि किस किस वर्ग को कितना ज़्यादा फायदा मिला है आरक्षण से। लिखा ओबीसी को 27% रिजर्वेशन दिया जा रहा है, लेकिन सरकारी नौकरियों में इनकी हिस्सेदारी केवल 20% है। और इसी तरीके से और भी बहुत सारे लिखा हुआ है, जबकि एससी एसटी ने इसका फायदा काफ़ी उठाया है। लिखा अनुसूचित जातियों की हिस्सेदारी केंद्रीय नौकरियों में सत्रह दशमलव उनतालीस पहुंच गई है, जबकि सेंट्रल की सर्विस में इनको पंद्रह प्रतिशत रिजर्वेशन दिया जाता है। इसी प्रकार हम लोग अगर अनुसूचित जनजाति एसटी की बात करें तो सात दशमलव पाँच प्रतिशत आरक्षण उनको दिया जाता है और यहाँ पर उनकी हिस्सेदारी सात दशमलव छः चार है, यानी जितना आरक्षण दिया जाता है उससे भी ज़्यादा इनकी हिस्सेदारी हो चुकी है एससी और एसटी की। लेकिन ओबीसी को अभी तक नहीं मिल पाया है उस तरीके से आरक्षण का लाभ। उसका कारण ये बताया जा रहा है कि इनको देश की आज़ादी के बाद से ही आरक्षण दिया जाता रहा है, जबकि ओबीसी को आरक्षण देना उन्नीस सौ तिरानवे से शुरू हुआ है। यहाँ पर लिखा है कि केंद्र ओबीसी के खाली पदों पर भर्ती के लिए समय समय पर विशेष अभियान भी शुरू करता है, लेकिन उसके बाद भी खाली पद बने हुए। केंद्रीय सेवाओं में जो ग्रुप ए की नौकरियां हैं उसमें और भी खराब स्थिति है ओबीसी की। जैसे लिखा हुआ केंद्रीय सेवाओं में कुल उनचास हजार छह सौ अड़तीस पदों में से केवल सात हजार नौ सौ अस्सी पदों पर ओबीसी कार्मिक है, जबकि समूह बी के पदों में यह और भी कम तेरह दशमलव चौंसठ फीसदी है टोटल। और एक लाख अड़तालीस हजार तीन सौ पैंसठ पदों में से केवल बीस हजार दो सौ चौंतीस पदों पर ओबीसी कार्मिक हैं। समूह ग के पदों पर ओबीसी का प्रतिनिधित्व सबसे ज़्यादा इक्कीस दशमलव बाईस फीसदी है और इसी श्रेणी में सफाई कर्मियों में उनकी हिस्सेदारी सत्रह दशमलव तीन नौ है। यदि केंद्र सरकार के सिर्फ ग्रुप ए के पदों पर आरक्षण की बात करें तो अनुसूचित जाति की हिस्सेदारी तो चौदह दशमलव चार एक फीसदी है, ये उनको मिलने वाले आरक्षण से दोगुनी है, यानी कि उनको लगभग साढ़े सात प्रतिशत आरक्षण दिया जाता है, सात दशमलव पाँच प्रतिशत। उसकी जगह ये जो कार्मिक हैं वो चौदह दशमलव इकतालीस फीसदी हैं और ये उनको जो आरक्षण मिलता है उसे दोगुना है। यहाँ उसने आरक्षण का भरपूर फायदा उठाया है। केंद्र सरकार में ग्रुप ए के कुल उनचास हजार छः सौ अड़तीस पद हैं, जिनमें से सात हजार एक सौ इक्यावन पर एससी की हिस्सेदारी है। ये एक ग्राफ के द्वारा बताया गया है कि किस वर्ग के कितने लोग सरकारी नौकरियों में कार्यरत हैं। ये देखिए लिखा हुआ है दस लाख छप्पन हजार पाँच सौ छह सामान्य व अन्य वर्ग है। ओबीसी के तीन लाख पंचानवे हजार हैं और अनुसूचित जनजाति के एक लाख सैंतालीस हजार हैं और अनुसूचित जाति यानी एससी के तीन लाख छत्तीस हजार लगभग ओबीसी के बराबर हैं। अगली जो सूचना है वो है आर ओ ए आर ओ परिणाम को लेकर के विद्यार्थी काफ़ी नाराज हैं और इसके लिए चेयरमैन को एक अभियान चला करके पत्र लिख रहे हैं। ये आप लोग देख सकते हैं, ये छात्र हैं, ये ईमेल कर रहे हैं Nishant Shukla, chairman office UPPSC। कल इन विद्यार्थियों ने अभियान चलाया था और लिखा था कि आर ओ ए आर ओ का जो परिणाम है वो अविलंब जल्द से जल्द जारी किया जाए। दो वर्ष से ये भर्ती लटकी हुई है। एक और छात्र हैं अंकुश यादव, इन्होंने भी सेम ये पूरा फॉर्मेट में इन्होंने भी ये पत्र लिखा चेयरमैन। बहुत सारे छात्रों की यहाँ पर लिस्ट जिसे आप लोग देख सकते हैं। विद्यार्थी संजीव कुमार हैं, संजीव मधुकर, इन्होंने भी पत्र लिखा है, इन्होंने भी परिणाम की मांग की और विद्यार्थियों की समझ में नहीं आ रहा कि आखिरकार इस परिणाम में इतनी देरी क्यों हो रही है। जब टाइपिंग हो चुकी है, सब कुछ हो चुका है, तो परिणाम में इतनी देरी नहीं होनी चाहिए। परिणाम में देरी भ्रष्टाचार की आशंका को जन्म देता है, क्योंकि जब जब किसी भर्ती के परिणाम में देरी हुई है उसके बाद में जब परिणाम आया है तो अक्सर वो परिणाम चौंकाने वाला रहा है। क्योंकि लोक सेवा आयोग में इस समय भ्रष्टाचार की बहुत ज़्यादा शिकायतें आ रही हैं। छात्रों के बीच में चर्चा कि इस समय लोक सेवा आयोग सबसे ज़्यादा भ्रष्ट है। एक और छात्र हैं विवेक सिंह यादव, इन्होंने भी ये देखिए पत्र लिखा है, R O A R O के परिणाम की मांग की है। लेकिन जो जानकारी निकल करके आ रही है कि लोक सेवा आयोग परिणाम में कोई गड़बड़ी नहीं करना चाहता है, क्योंकि अभी बहुत सारे परिणाम आए हैं जो रिवाइज करने पड़े हैं लोक सेवा आयोग के, चाहे वो एपीओ भर्ती का हो, चाहे फॉरेस्ट गार्ड का हो या अन्य जितने भी परिणाम आए हैं, बहुत सारे परिणाम बदले गए हैं, उसमें कुछ ना कुछ त्रुटियाँ रही हैं, तो इसी के उसमें कुछ बदलाव किए जा रहे हैं जिसकी वजह से ये देरी हो रही है। उम्मीद है कि इसी हफ्ते आर ओ ए आर ओ का जो परिणाम है वो जारी हो जाएगा। और अगली सूचना भी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की है। मार्कशीट से फिर गायब स्केल्ड और नॉन स्केल्ड अंक। पीसीएस 2021 में भी स्केलिंग को लेकर के स्पष्ट नहीं हो सकी थी स्थिति। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से पीसीएस परीक्षा में स्केलिंग को लेकर के स्थिति स्पष्ट न किए जाने से अभ्यर्थियों में ऊहापोह की स्थिति बनी हुई है। आयोग ने पिछले दिनों जारी पीसीएस 2021 के परिणाम के प्राप्तांक और कट ऑफ तो जारी कर दिए, लेकिन मार्कशीट में ये नहीं बताया कि स्केलिंग के कितने अंक घटे। पहले जो मार्कशीट जारी हुआ करती थी उसमें स्केल्ड नॉन स्केल्ड नंबर दिए जाते थे कि पहले आपके नॉन स्केल्ड नंबर ये हैं, कच्चे नंबर, और ये स्केल्ड मार्क है, इस तरीके से दिया जाता था। तो ये पता चलता था कि किस विद्यार्थी के, के किस सब्जेक्ट में कितने नंबर घटे हैं, कितने नंबर बढ़े हैं। लेकिन अब उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग केवल एक बार नंबर देता है और ये भी नहीं कहता कि स्केल्ड है कि नॉन स्केल्ड है, केवल अंक लिखा रहता। लिखा कि स्केलिंग की आड़ में मनमाने तरीके से अंक दिए जाने का खुलासा होने के बाद सीबीआई ने पीसीएस 2015 भर्ती के मामले में मुकदमा दर्ज किया था। आयोग ने जब इस व्यवस्था को समाप्त किया तो, तो अभ्यर्थियों ने इसका विरोध किया, हालांकि उनकी कोई सुनवाई नहीं हुई। आयोग के नए चेयरमैन संजय श्रीनेत ने कार्यभार संभाला तो अभ्यर्थियों ने फिर अपनी मांग तेज कर दी है कि पूर्व की व्यवस्था लागू करते हुए मार्कशीट में यह स्पष्ट किया जाए कि स्केलिंग के नाम पर अभ्यर्थियों के कितने अंक बढ़े हैं या घटे हैं, स्केलिंग है या नहीं है, इसके बारे में स्पष्टीकरण लोक सेवा आयोग दे। लोक सेवा आयोग ने बहुत सारी चीज़ें छुपा ली हैं, जैसे कि अब वो रिवाइज आंसर की नहीं देता है, कट ऑफ अंक बहुत देर में बताता है, जल्दी आरटीआई का जवाब नहीं देता। अगली सूचना है Sanskrit शिक्षक भर्ती की। संशोधन के चयन बोर्ड के प्रस्ताव पर शासन का रुख स्पष्ट नहीं है। नियमावली में संशोधन में फंस गई है शिक्षक भर्ती। प्रदेश के Sanskrit विद्यालय एक तरफ शिक्षकों की कमी से जूझ रहे हैं तो दूसरी तरफ अधियाचन भेजे जाने के बाद भी भर्ती नहीं हो पा रही है। Sanskrit विद्यालयों की भर्ती उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड से कराए जाने के लिए नियमावली संशोधन के प्रस्ताव पर शासन ने अब तक कुछ स्पष्ट नहीं किया है। इस कारण चयन बोर्ड के पास सहायक अध्यापक और प्रधानाध्यापक पदों पर भर्ती के लिए मिला अधियाचित लंबित है, जो अधियाचन मिला है वो अभी तक लंबित है। भर्तियों के बारे में मुख्यमंत्री शासन का इतना ज़्यादा ध्यान रहता नहीं है, यही कारण है ना तो चयन बोर्ड में सदस्य हैं, ना ही यूपी ट्रिपल एस सी में कर्मचारी हैं और बहुत सारी जो नियमावली के चक्कर में जो भर्तियां वगैरह हैं वो फंसी हुई हैं। लिखा है कि उद्देश्य यह है कि योग्य शिक्षकों का चयन हो सके, जिससे विद्यालयों में बच्चों को अच्छी शिक्षा मिल सके। इसके लिए चयन बोर्ड को अपनी नियमावली में संशोधन करना जरूरी था, जिसके लिए चयन बोर्ड ने संशोधन का प्रस्ताव मंजूरी के लिए शासन को भेज दिया। काफ़ी समय तक स्थिति स्पष्ट नहीं किए जाने पर चयन बोर्ड ने दो बार रिमाइंडर भी भेजा है। तो शासन को मतलब ही नहीं ज़्यादा भर्तियों से, और यही कारण है कि एलटी ग्रेड वाला मामला भी शासन के पास कई दिनों तक लटका रहा। चयन बोर्ड में सदस्यों का मामला कई दिनों तक शासन के पास लटका रहा और अब ये एक जो मामला है Sanskrit वाला, नियमावली वाला, ये मामला भी कई दिनों से लटका हुआ है। तो छात्र गुस्सा करते हैं चयन बोर्ड पर और कर्मचारियों पर, लेकिन जबकि इसका मुख्य जो दोष है वो शासन का है। लिखा है कि Sanskrit विद्यालयों में भर्ती करने के लिए उप शिक्षा निदेशक सी एल चौरसिया ने सहायक अध्यापक नौ सौ अठहत्तर और प्रधानाध्यापक के तीन सौ चार पदों के लिए अधियाचन भेजा था। चयन बोर्ड को अब तक भर्ती करने के संबंध में शासन के निर्णय की प्रतीक्षा है। चार चार साल लग जाते हैं, आपने देखा होगा पीसीएसजी में चार साल लग गए संशोधन करने में। हालांकि इसको लेकर के एक आज बहुत अच्छा लेख लिखा गया है, यहाँ पर देख सकते हैं, अपराध है नियुक्ति में अनावश्यक देरी को, और इसमें लिखा है कि जो लोक सेवा आयोग हैं और जो जितने भी चयन बोर्ड हैं, भर्ती संस्थान हैं, जो भर्तियों में लेट लतीफ़ी करते हैं वो गलत है, किस तरीके से गलत है, ये बहुत एक लंबा लेख यहाँ पर लिखा गया है। ये मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, आप लोग इसको अवश्य पढ़ें। लेखक जगमोहन सिंह राजपूत। अच्छी बात है कि नियुक्तियों में जो देरी होती है उसका जो मुद्दा इन्होंने उठाया है। अगली सूचना है TGT PGT की, और आज इस केस की सुनवाई होनी है सदस्यों को लेकर के। आज सरकार की तरफ से बताया जाएगा कि कब तक सदस्यों की नियुक्ति हो जाएगी और कब से चयन बोर्ड काम करना शुरू करेगा। जो भी अपडेट्स होंगी मैं आपको इस चैनल के माध्यम से दे दूंगा। अगली सूचना यूपी ट्रिपल एस सी की है। यूपी ट्रिपल एस सी में आज एक महत्वपूर्ण मीटिंग होने जा रही है। कुछ भर्तियों को लेकर के नोटिस जारी की जा सकती है, खासतौर से कुछ परीक्षाओं को लेकर के। यूपी ट्रिपल एस सी में परीक्षाएं जनवरी के महीने से शुरू हो सकती है। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, आपके काम का हो तो लाइक अवश्य कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब न किया सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।